सभी का जीवन में कोई ना कोई लक्ष्य होता है। भारत के अधिकतर युवा इंजीनियर, किसान, सिविल सेवक, डॉक्टर बनना चाहते हैं। क्या कोई युवा किसान बनना चाहता है? जी हां, महाराष्ट्र के एक मध्यम वर्गीय परिवार का युवा रमेश पवार खेती को अपना लक्ष्य बनाता है। दोस्तों, रमेश जो है पहले पेस्टिसाइड कंपनी में कुछ साल नौकरी करता है। उसके पिता उसको पुलिस सेवा में देखना चाहते हैं, लेकिन रमेश ने निर्णय लिया कि वो अपने 15 एकड़ जमीन पर खेती का काम करेगा। कुछ सालों तक खेती लहलहाती रही और रमेश ने अच्छा खासा खेती के लिए काम किया। ऐसा क्या हुआ कि रमेश को सुसाइड करना पड़ा और वह अपने पीछे छोड़ गया कुछ मंत्रालयों की चिट्ठी, अपनी पत्नी, दो बच्चे और असहाय परिवार। दोस्तों, खेती में लगातार गिरावट होने की वजह से रमेश ने कई छोटी मोटे फाइनेंस कंपनियों से लोन लिया। विभिन्न मंत्रालयों ने भी उसकी मदद की और फिर भी प्रतिदिन, प्रतिवर्ष 3 से 4 वर्ष लगातार उसकी खेती में फसलों का नष्ट हो जाना, कर्ज के तले वर्ष दर वर्ष दबते जाना उसके आत्महत्या का कारण हो सकता है। आपकी नजर में रमेश ने आत्महत्या क्यों की? और यह कहानी केवल रमेश की नहीं है। हमारे हजारों किसान प्रतिवर्ष आत्महत्या करते हैं, विशेषकर पश्चिमी भारत और दक्षिणी भारत के किसान जिनके पास ठीक-ठाक जमीन है, खेती का अच्छा साधन है, विभिन्न मंत्रालय, सरकार और छोटे-मोटे सेल्फ हेल्प ग्रुप, फाइनेंस कंपनियां उनकी मदद करती हैं। क्या किसानों का देश किसानों के लिए अभी तक कुछ कर नहीं पाया है?
तो ये अगर आपको किसान समस्या पर कोई भी निबंध लिखना है तो इस तरीके की प्रस्तावना आप दे सकते हैं। ये प्रस्तावना मैंने बहुत पहले बनाई थी 2017 के समीक्षा अधिकारी परीक्षा में, बहुत सारे लोगों ने इसको डायरेक्ट लिखा भी था। नमस्कार दोस्तों, मैं dhananjay singh आपको आपका स्वागत करता हूं और आपको सिखाऊंगा इस पूरे वीडियो क्लास में कि निबंध से डर कैसे खत्म करें। क्या आपको भी निबंध से डर लगता है? क्या निबंध का टॉपिक कैसे चुने उससे डर लगता है? अगर साहित्य का निबंध आए तो हम कैसी प्रस्तावना लिखेंगे? महावीर प्रसाद द्विवेदी की एक स्टेटमेंट है कि अगर हमें सभ्यता की दौड़ में अन्य जातियों से आगे रहना है तो हमें सत साहित्य का निर्माण करना होगा और जो गलत साहित्य है, विशेषकर जो प्राचीन साहित्य है, उसका संरक्षण करना पड़ेगा। तो आप कहानी से एक बार फिर से मैं बता देता हूं, माफ करिएगा गलती के लिए। महावीर प्रसाद द्विवेदी का एक कोटेशन है कि अगर हमें सभ्यता की दौड़ में अन्य जातियों से आगे रहना है तो सत्य सा-, सत साहित्य का निर्माण करना होगा और प्राचीन साहित्य का संरक्षण करना होगा। इसी तरीके के ढेरों कोटेशन, ढेरों कविताएं, ढेरों कहानियां कैसे आप याद करें। निबंध के ऐसे ऐसे मुद्दे हैं जिन पर हमारी समझ न होने के कारण हम डरते रहते हैं। और आपको जान के हैरानी होगी कि आपके चयन में निबंध का बहुत बड़ा रोल है। और अब जब ऑप्शनल हटने वाला है, अगर सामान्य अध्ययन के दो पेपर और जोड़ दिए गए तो निबंध और सामान्य हिंदी का रोल बहुत ज्यादा यूपीपीसीएस की परीक्षा में बढ़ जाएगा। और साथ ही बिहार की परीक्षा में 300 नंबर का निबंध शामिल किया गया है, उत्तराखंड में 150 का और एमपीपीएससी में 150 का, यूपीपीसीएस में 150 का है। तीन तीन निबंध लिख रहे हैं। बिहार का अभी सिलेबस नहीं आया, मेरे ख्याल से 3 निबंध होगा 100-100 नंबर के। तो निबंध के टॉपिक कैसे चुने, सिलेबस चूंकि मैं यूपीपीसीएस का इसमें डिस्कस नहीं करूंगा क्योंकि ये होलिस्टिक अप्रोच के लिए है कि आप अपने निबंध को कैसे लिखें, कैसे सोचें, कैसे समझें। इस पर ये केवल 15 से 20 मिनट की वीडियो होगी दोस्तों। निबंध का डर कैसे समाप्त करें, निबंध के नोट्स कैसे बनाएं, निबंध की कौन सी बुक पढ़ें और निबंध की फ्रेमिंग कैसे करें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं, निबंध का टॉपिक कैसे चुनें। तो दोस्तों टॉपिक चुन-, चूज करने के लिए आपको क्या करना होता है कि विभिन्न सिलेबस जब आप देखेंगे किसी भी परीक्षा का हो तो उसको आप अच्छे से अध्ययन करिए। सिलेबस का अध्ययन बहुत ज्यादा जरूरी है। सिलेबस के अध्ययन के बाद जो है प्रीवियस ईयर पेपर्स जितने भी प्रश्न पूछे गए हैं, यानी कि प्रीवियस ईयर के सभी प्रश्नों का अध्ययन करें, प्रश्नों पर ध्यान दें।
UPSC में जो निबंध आते हैं वह अमूर्त निबंध होते हैं, उनको लिखने का अलग तरीका होता है। यूपीपीसीएस अन्य जो राज्य सेवाएं हैं उनमें निबंध का लिखने का तरीका अलग होता है। वहां शब्द सीमा 1200 से अधिक होती है और यहाँ पर जो है आपको 700 यूपीपीसीएस में लिखना पड़ता है, एमपीपीसीएस में 1000 और 300 शब्दों में कुछ निबंध लिखने होते हैं। इसी प्रकार से उत्तराखंड में भी अलग अलग सबके अलग अलग मानदंड हैं। तो इन निबंध को कैसे चुने उसके लिए आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के अध्ययन करने होंगे। साथ ही हमारी टीम जो है, अभियान टीम क्या करती है, प्रतिवर्ष 12 से 15 टॉपिक जो है आपको देती है। हमारे पास जो है लगभग 125 निबंध की श्रृंखला है जो आप पीडीएफ फॉर्म में ले सकते हैं। इस पूरे प्रोग्राम से जुड़ने के लिए आप जो है इसकी कॉस्ट मात्र साढ़े सात सौ रुपये है और अगर आप वीडियो क्लास के साथ लेते हैं तो ये पंद्रह सौ रुपये है, जिसको आप इस नंबर पर व्हाट्सएप करके, इस पर गूगल पे, फोन पे करके हमारी पूरी क्लास का एक्सेस कर सकते हैं। तो टॉपिक चूज करने की जिम्मेदारी जो है आप धीरे धीरे सीख जाएंगे। तो पहले क्या करें कि आप टॉपिक चूज करें और उस पर कंटेंट इकट्ठा करें। अब सबसे बड़ी समस्या आती है कि हम कंटेंट कैसे इकट्ठा करें, जो कि हमारा दूसरा टॉपिक है। टॉपिक चूज करने के लिए आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पढ़ें और करंट के जो मुद्दे हैं उनसे जुड़े रहें। अब कंटेंट आपको कहां से मिलेगा, जो दूसरा हमारा मुद्दा है कि भाई कंटेंट हम कैसे एक निबंध की कौन सी बुक पढ़ें, यानी कि कंटेंट कहां से। तो दोस्तों देखिए, बुक जो है कोई भी आएगी लास्ट टाइम पे, जैसे हमारे नोट्स आते हैं वैसे बुक भी आती है, उसमें लिमिटेड चीजें होती हैं। आप क्या करें, क्रॉनिकल की मैगजीन लें जो मोटी वाली आती है, सिर्फ क्रॉनिकल विश्वसनीय मैगजीन मुझे लगती है, और अन्य आप मैगजीन कोई भी ले सकते हैं जिसमें आलेख अच्छे आते हों। क्रॉनिकल की मैगजीन लीजिए, उसमें आलेख आएंगे, उसमें आपको टॉपिक चूज करने के साथ साथ जो है उसमें कंटेंट भी काफी मात्रा में मिल जाते हैं। ठीक है, अब साथ ही साथ आप योजना मैगजीन आती है जिस पर विभिन्न टॉपिक पर आपको कंटेंट मिल जाते हैं। इन दोनों के अलावा कोई भी बुक जो है कारगर नहीं है आपकी परीक्षा की तैयारी के लिए। जो भी निबंध आते हैं आपके विभिन्न प्रकाशन के, उन प्रकाशन के निबंध की उतनी गुणवत्ता नहीं होती है और टॉपिक भी जो होते हैं वो कंप्लीट नहीं होते हैं। इसको आपको शॉर्ट नोट्स बनाना होता है। नोट्स कैसे बनाएं, तो नोट्स के लिए पहले आपको निबंध की फ्रेमिंग करना सीखना होगा। इस वीडियो में मैं फ्रेमिंग नहीं बता पाऊंगा क्योंकि ये वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। तो आपका पहला टॉपिक ये तो समझ गया हो गया कि भाई निबंध से डर लगता है तो टॉपिक कैसे चुने, तो प्रीवियस ईयर से टॉपिक आसानी से चूज कर सकते हैं आप। साथ ही जो करंट के मुद्दे हैं लगातार, जैसे कि अभी हमारे बार जो है पंद्रह अगस्त को दो तक भारत को विकसित देश बनाना, इस पर निबंध हम लोगों ने लिखवाया है, ठीक है ना। ये एक बड़ा मुद्दा हो सकता है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, आपके पास आ, आ, बहुत सारे ऐसे मुद्दे हैं, साइबर सिक्योरिटी है जो कि वर्तमान में आपके चर्चा में रहते हैं। वो मुद्दे जो है आप क्रॉनिकल से, मैगजीन से, योजना से और समाचार पत्रों से आप इन चीज़ों को, जी ट्वेंटी और भारत इस बार के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मैंने जो है इस पर निबंध पहले भी लिखाया था, इसको नए निबंध के रूप में हम लोग देंगे अब। तो इस तरीके से टॉपिक चूज करें, जो कुछ बेसिक टॉपिक हैं उस पर 15 से 20 निबंध जरूर लिखें आप। तो पहले तो आपकी दो समस्याओं का समाधान हो गया, कंटेंट कहाँ से लें और निबंध के टॉपिक कैसे चुनें, नोट्स कैसे बनाएं। नोट्स बनाने के लिए इन जो सोर्सेज हमने बताए हैं, इन सोर्सेज से आप क्या करें, शॉर्ट नोट्स बनाते रहें, डेटा इकट्ठा करते रहें, कविता कोटेशन को एक जगह रखें। जैसे कि हमारे यूपीपीसीएस में हम देखते हैं कि 9 बिंदु हैं आपका सोशल, पहला पार्ट अगर हम ले लेते हैं तो यहाँ पर सामाजिक, राजनीतिक और साहित्य से निबंध आते हैं। तो साहित्य का निबंध जो है वह करंट से उतना ऐड करने की मतलब हो नहीं पाती है, हमारे पास उतने प्रश्न इस तरीके के नहीं आते हैं। तो इस साहित्य पर आप एक बेसिक तैयार कर लीजिए, जिसपे कुछ निबंध मैं अगला निबंध साहित्य पर ही कराऊंगा। फिर हम लोग सामाजिक इश्यूज पर, सामाजिक मुद्दे पर, जैसे तीन तलाक हो गया मुद्दा, विवाह की उम्र जो है वो बढ़ा दी गई है महिलाओं की, उस पर आप कह सकते हैं बहुत सारी सामाजिक बुराइयां हैं, जिसमें ह्यूमन ट्रैफिकिंग जो है, चाइल्ड अब्यूज, पोर्नोग्राफी, ये सब चल रहे हैं, महिला घरेलू हिंसा, इस तरह के कुछ बेसिक टॉपिक हैं, उन पर आप पॉलिटिकल इश्यूज जो है बहुत कम लिखने का प्रयास करिए। लेकिन फिर भी मैं 3 से 4 निबंध आपके निबंध उसमें दे देता हूं कि पॉलिटिकल इश्यूज जो है हमारे कौन-कौन से हैं, राजनीति में स्वच्छता की समस्या या राजनीतिक दल और <clears throat> भारतीय लोकतंत्र, इस तरीके से कुछ मुद्दे हैं, 2-4 मुद्दे हैं, उन पर आप निबंध लिख सकते हैं। तो इस तरीके से आप क्या करें कि सेक्शन वाइज जो है अपने टॉपिक को लिख लें और उन पर जो है कहानी, कोटेशन और क्या बोलते हैं इसको, फैक्ट्स, आप अलग-अलग फाइल बना लें, ठीक है ना। फैक्ट्स इकट्ठा कर लें जो कि आपकी मदद करेंगे किसमें, निबंध लेखन में। क्लियर है ना। तो नोट्स इस तरीके से आप बनाएं, मैं सिखाऊंगा एक एक क्लास जो है, अभी लगभग जो है साठ से सत्तर लोग जो है एडमिशन ले चुके हैं। पांच तारीख से हमारा बैच शुरू हो रहा है, जिसके लिए आप जो हमारी क्लासेस होंगी वो यूट्यूब पर चलेंगी और प्राइवेट करके आपको दिया जाएगा। टेलीग्राम पर आपको नोट्स और सारी चीज़ें अवेलेबल करा दी जाएंगी। तो साठ से सत्तर लोग एडमिशन ले चुके हैं, फीस मात्र पंद्रह सौ है। आप जो है इसको ज्वाइन कर लें। वीकली दो से तीन निबंध जो है हम लोग यहाँ पर अभी करेंगे मार्च तक। मार्च के बाद हम लोग इसको छोड़ देंगे और लगभग मैं पंद्रह निबंध तब तक करा दूंगा, जिसपे आप लिख लेंगे तो आपकी समझ जो है थोड़ी बढ़ जाएगी। अब अंतिम जो बिंदु है जिस पर हम फ्रेमिंग कैसे करें, फ्रेमिंग करने के लिए आपको ध्यान क्या रखना है कि सोशल और अन्य मुद्दों पर तो आप फ्रेमिंग करने के लिए तो आप जैसे प्रस्तावना होती है, ठीक है ना, मुख्य भाग होता है, ये तो सभी को पता है, और लास्ट में होता है आपका निष्कर्ष, ठीक है ना। कुछ लोग जो है निष्कर्ष से पहले जो है सुझाव भी रिकमेंड करते हैं, सुझाव अगर समस्या है तो सुझाव जरूर आप रिकमेंड करिए। अब मुख्य भाग को कैसे अन्य अन्य पार्ट में बांटें, तो ये आप जो है ना जीएस का जो सिलेबस है, आप कोई भी ऐसा मुद्दा शुरू करिए जिसमें जीएस के जो सिलेबस है ना, पेपर वन में क्या है, तो हिस्टोरिकल पार्ट पे फोकस करें। जैसे मान लीजिए आपसे पूछ लिया गया कि हमारे जो है जी ट्वेंटी के बारे में पूछ लिया गया, तो जी ट्वेंटी की हिस्ट्री आप बताएंगे, ज्योग्राफी बताएंगे, ठीक है ना, उसका कल्चरल एस्पेक्ट अगर है कुछ तो बताएंगे, उसकी आ, हमारे सामाजिक आंदोलन में भूमिका का तो है नहीं, इसलिए ये देखिए जितने जीएस के टॉपिक हैं पेपर वन में, पेपर टू में, पेपर थ्री में, पेपर फोर में, अगर ये सारे टॉपिक जो है आप एक साथ याद कर लें तो इनमें से लगभग सात से आठ डायमेंशन आपको मिल जाते हैं, ठीक है ना। तो यहां से जो मुख्य भाग है इसको सात से आठ डायमेंशन यानी कि सात से आठ पैरा में आप बांट सकते हैं, बांट सकते हैं। जो जो टॉपिक, जरूरी नहीं कि हर निबंध में हर टॉपिक फिट ही हो, ठीक है ना। तो मेरे ख्याल से आपको ये चीजें समझ में आ गई होंगी। निबंध पर बेसिक जानकारी के लिए हमारी अगली वीडियो जरूर देखिए, जिस पर हम लोग बात करेंगे एक निबंध लेकर के उस पर फ्रेमिंग की बात करेंगे। तो ये रही कंप्लीट क्लास दोस्तों, आशा करता हूं आपको क्लास पसंद आई होगी। मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद। स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, व्यस्त रहिए।